Hello students and welcome once again to Raghuvesh learning zone. बच्चों, आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा। एंड आई होप आपको ये वीडियोस बहुत हेल्प करने वाली हैं। कोशिश की है मैंने कि छोटी वीडियोस बनाऊं ताकि आपका इंटरेस्ट लेवल बना रहे, बट ध्यान रखिएगा कि वीडियो लॉन्ग या शॉर्ट होना मायने नहीं रखता है, वीडियो की कंटेंट मायने रखती है कि आपको उससे कुछ सीखने को मिल रहा है या नहीं। खैर कोई बात नहीं, चलिए कमिंग टू द टॉपिक। आज हम पढ़ने वाले हैं PRESENT CONTINUOUS TENSE का interrogative sentence. I have already written some sentences here, मैंने पहले से कुछ वाक्य यहाँ लिख दिए हैं और हम इन्हें करेंगे translate from Hindi to English. देखिए, क्या मैं पढ़ रही हूँ, पहले मैं आपको बता दूँ एक बार फिर से। Let me remind you what what an interrogative sentence is. एक INTERROGATIVE SENTENCE क्या है? An interrogative sentence is a type of sentence which ask any question, which interrogates about anything. प्रश्न वाले वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य या INTERROGATIVE SENTENCE कुछ ऐसे वाक्य होते हैं जिनमें कुछ प्रश्न पूछा जाता है, कुछ जानकारी ली जाती है। ये क्या जैसे सेंटेंस क्या, क्यों, कैसे, इनसे शुरू होते हैं, लेकिन हम जो यहाँ कंसीडर करने वाले हैं वो अधिकतर क्या से शुरू होंगे, ठीक है। और ये जो क्या होता है ये दो प्रकार का होता है। एक, क्या वे बाजार जा रहे हैं। एक तो वो क्या जिसका जवाब हाँ, यस या नो में होता है, और एक क्या ऐसा होता है जिसका जवाब कोई आंसर होता है, जैसे तुम क्या खा रहे हो, खाना, चॉकलेट या कुछ भी। तो ऐसा जो क्या होता है जिसका जवाब हाँ या ना होता है, उस क्या की जो इंग्लिश है वो कोई हेल्पिंग वर्ब होगी। जिस भी टेंस का वो सेंटेंस है उसी टेंस टेंस के हेल्पिंग वर्ब जो होगी वो इस क्या की इंग्लिश होगी। लेट मी क्लैरिफाई यू. क्या मैं पढ़ रही हूँ, है ना, ये कौन से टेंस का वाक्य है? पहले तो बच्चों ये सोचो ये कौन से टेंस का वाक्य है। जिन वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ आदि शब्द आते हैं और काम का लगातार होने का पता चलता है, वे PRESENT CONTINUOUS TENSE का वाक्य कहलाते हैं। तो सबके पीछे रहा है, रही है ऐसे शब्द आए हैं, तो ये सारे ही PRESENT CONTINUOUS TENSE के वाक्य हैं। अब बात आती है ये कौन से वाक्य हैं। तीन तरह के वाक्य नॉर्मली मैं आपको बताती हूँ, एफर्मेटिव, नेगेटिव और INTERROGATIVE। एफर्मेटिव वो सेंटेंस होते हैं जो किसी भी घटना को बताते हैं, वह सो रहा है, वह जा रहा है, वह खा रहा है, इस तरह के सेंटेंस इसमें एक भी नहीं है। फिर एक सेंटेंस मैं बताती हूँ आपको, नेगेटिव सेंटेंस में नहीं खा रहा है, वह नहीं जा रहा है, वह नहीं पा रहा है, इस तरह के सेंटेंस ये है नहीं, क्योंकि यहाँ पर नहीं नहीं है। अब क्या वह खा रहा है, क्या वह आ रहा है, क्या वे जा रहा है, क्या वे सो रहे हैं, इस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं they are known as interrogative sentences. तो ये वाला जो वाक्य है सारे ही INTERROGATIVE SENTENCES के एग्जाम्पल हैं। इनकी जो इंग्लिश हम बनाएंगे तब सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब को लगाएंगे। तो आप ये देख लो इन तीनों के अंदर या तो सबसे पहले आर लगेगा, या सबसे पहले इज़ लगेगा, या सबसे पहले एम लगेगा। यहाँ से ये सेंटेंस जो होंगे शुरू होंगे। तो देखो, क्या मैं पढ़ रही हूँ, सब्जेक्ट क्या है हमारा? मैं। क्या है सब्जेक्ट? मैं। और आई, आई के साथ में हेल्पिंग वर्ब क्या होती थी? एम। तो यहाँ शुरू किससे होगा? एम से शुरू होगा। ये देखिए, एम आई, पहले हेल्पिंग वर्ब फिर सब्जेक्ट। एम आई पढ़ने को इंग्लिश में कहते हैं study, S T U D Y study. और क्योंकि रहा है रही है तो सेंटेंस में आई, सॉरी वर्ब में I N G. Am I studying question mark. क्या मैं पढ़ रही हूँ? एम आई स्टडिंग। क्या मैं खा रही हूँ? एम आई ईटिंग। क्या मैं सो रही हूँ? एम आई स्लीपिंग। इस तरह से आप नए सेंटेंसेस और भी बना सकते हैं। क्या वे जा रहे हैं? अब इसमें भी सब्जेक्ट देखेंगे हम। सबसे पहले सब्जेक्ट है हमारा वे। वे यानी कि क्या होता है? दे। दे के साथ हेल्पिंग वर्ब लगती है आर। तो ये सेंटेंस किससे शुरू हो जाएगा? आर से ही शुरू होगा। आर और ये सब्जेक्ट जो है आर के बाद आ जाएगा। आर दे गो, जाने को बोलते हैं गो, रहे हैं तो गोइंग। आर दे गोइंग, क्या वे जा रहे हैं? क्या वे सो, क्या वह सो रही है? अब हमारा सब्जेक्ट जो है वो बेचारा अकेली लड़की है, यानी कि she. She, she के साथ क्या लगता है? इज़ लगता है। तो ये सेंटेंस किससे शुरू होगा? इससे शुरू होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये INTERROGATIVE सेंटेंस है। तो हम लिखेंगे इज़ शी, सोने को बोलते हैं स्लीप, और रही है लगा हुआ है तो इसका मतलब आई एन जी लगेगा, इज़ शी स्लीपिंग। तो इस तरीके से आपको देखना है कि जो INTERROGATIVE सेंटेंस है उसमें आपको बस इतना ध्यान रखना है, बेचारा सब्जेक्ट जो पहले आगे रहता था वो थोड़ा पीछे आ जाएगा और सब्जेक्ट के बाद लगने वाला जो हेल्पिंग वर्ब है वो बच्चों सब्जेक्ट से आगे लगकर शुरू में ही आ जाएगा। तो ये चीज़ें हो गई हमारी क्लियर कि कैसे सेंटेंस का कन्वर्जन करना है आपको फ्रॉम हिंदी टू इंग्लिश। तो ये है आपका INTERROGATIVE सेंटेंस। अच्छा, आपको जो बात याद रखनी है वो क्या है कि INTERROGATIVE सेंटेंस में शुरुआत कहाँ से होगी? आर या इज़ या एम, यहाँ से सेंटेंस शुरू होगा और इसके बाद लगेगा सब्जेक्ट और फिर प्लस वर्ब में तो आई एन जी बेटा वहीं लगेगा जहाँ पर पहले भी लग रहा था, सब जगह वर्ब में आई एन जी। बात एक चीज़ और है, सबके पीछे क्वेश्चन मार्क होगा क्योंकि ये INTERROGATIVE, अ, सेंटेंसेस हैं और INTERROGATIVE सेंटेंस में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये क्या वाले सेंटेंस है जिसमें हाँ या ना में आंसर दिया जाता है। Students, this was INTERROGATIVE sentences from present continuous tense. I hope you get this. If you don't get this, don't panic. Just pause the video, rewind it and see it once again. नहीं समझ में आया है तो वीडियो को पॉज कीजिए, थोड़ा सा पीछे ले जाइए, वापस देखिए, आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। Thank you for watching. Stay tuned to Raghuvesh Learning Zone. Thank you.